बाद में देखेंगे। सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए इलेक्शन क्या होता है, ठीक है। तो election is a process through which people choose their representative at a regular interval. देखो इलेक्शन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें लोग अपना रिप्रेजेंटेटिव यानी एक पर्सन को चुनते हैं वोट देकर, और वो हर रेगुलर इंटरवल, रेगुलर इंटरवल का मतलब हर पाँच साल में वो बदल जाता है। जैसे कि आपको पता ही है, आप एमएलए को वोट देते हो तो हर पाँच साल में दोबारा इलेक्शन होते हैं। तो इलेक्शन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें आप अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनते हो एंड वो, और वो भी सिर्फ रेगुलर इंटरवल टाइम के लिए, कुछ समय के लिए, पाँच साल के लिए, ठीक है। अब सबसे पहले तो इलेक्शन बहुत सारी कंट्री में होता है, बट किसी किसी कंट्री का बोला जाता है कि इलेक्शन कुछ मायने नहीं है, ख़राब है इलेक्शन, बट हमारी कंट्री का यानी इंडिया का इलेक्शन को बहुत ज़्यादा वैल्यू दी जाती है। इंडिया के इलेक्शन को डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक एक तरह से कह रहे हो फ्री इलेक्शन कह सकते हो आप। तो हमारे इंडिया के इलेक्शन को फ्री डेमोक्रेटिक इलेक्शन कहा जाता है। एंड क्या चीज़ ऐसी है जो इंडिया को एक डेमोक्रेटिक इलेक्शन डेमोक्रेटिक बनाती है, ठीक है। तो ये सारी की सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, यही सारे के सारे पॉइंट इंडिया को एक इलेक्शन डेमोक्रेटिक कंट्री बनाते हैं, यानी एक जहाँ पर एक फ्री और फेयर इलेक्शन होता हो, ठीक है। तो बहुत सारी कंट्री ऐसी है जिसमें ये रूल फॉलो नहीं होते जो लिखे हुए हैं, बट हमारी कंट्री में होते हैं, इसलिए हमारी कंट्री एक इलेक्शन डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है। तो सबसे पहले everyone should have one vote, every vote should have one equal value. देखो जब मैंने आपको सऊदी अरेबिया के बारे में बताया था पिछले चैप्टर में, तो मैंने बताया था कि सऊदी अरेबिया में सबको वोट देने का राइट नहीं है, वुमेंस को वोट देने का राइट नहीं है, बट इंडिया में देखो सबको वोट देने का राइट है, एक वोट सब दे सकते हैं और सबकी वोट की वैल्यू इक्वल होगी। तो पहला पॉइंट तो ये हो गया जो कि हमारे इंडिया में होता है, तो इसलिए इंडिया का इलेक्शन डेमोक्रेटिक है। सेकेंड है party and candidate should have free contest election and should offer real choice to voter. यानी इसका मतलब है कि जो पार्टीज़ है और कैंडिडेट, मतलब अगर कोई भी बंदा चाहे तो कंटेस्ट कर सकता है, इलेक्शन को कंटेस्ट कर सकता है, यानी वो इलेक्शन में खड़ा भी हो सकता है। यानी जो बंदा वोट दे रहा है ना, वो इलेक्शन में अगर खड़ा होना चाहे तो खड़ा भी हो सकता है। और इलेक्शन में क्या होता है कि जित ज़्यादा से ज़्यादा लोग कैंडिडेट खड़े हो सकते हैं, जिससे लोगों को भी चॉइस मिले। मान लो जैसे चाइना में होता है कि एक ही पार्टी है, अब लोग किसको वोट देंगे, उसे एक ही पार्टी को देंगे, तो क्या लोगों के पास कोई रियल चॉइस है? नहीं है ना। बट इंडिया में तो देखो बहुत सारी पार्टी है, बीजेपी, भाजपा, ये वो, कांग्रेस है ना, आप बहुत सारी पार्टी है, तो इसलिए हमारे पास रियल चॉइस है। तो रियल चॉइस जहाँ होती है वो भी एक इलेक्शन डेमोक्रेटिक होता है और हमारी कंट्री में है। Election must be held for regularly after every few years, यानी इलेक्शन है ना हर कुछ समय बाद होना चाहिए। ऐसे नहीं कि एक बार आपने बंदे को इलेक्ट कर दिया वो मरते दम तक रहेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। इंडिया को डेमोक्रेटिक इलेक्शन इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि हर पाँच साल में दोबारा वोटिंग होती है, ठीक है। नेक्स्ट है the candidate preferred by the people should get elected. ऐसा नहीं है कि किसी को भी बना दिया जाए, जो लोग चूज करें ना उसी को ही रिप्रेजेंटेटिव बना जाए, उसी को ही एमएलए या एमपी बनाया जाए। Okay, and freedom to contest wide choice of people, यानी ये मैं बता ही चुका हूँ कि लोगों को कंटेस्ट करने का, इलेक्शन में खड़े होने का भी राइट होना चाहिए।
Election should be conducted in a free and fair manner where people choose as they really wish. इसका मतलब कि इलेक्शन बहुत ही फ्री और फेयर होना चाहिए, कोई धोखाधड़ी नहीं होनी चाहिए इलेक्शन में, और लोग जिसको चूज़ करें ना वही खड़ा हो, मतलब लोग जिसको वोट दे वही हो, कोई और खड़ा ना हो पाए। मतलब मान लो आपने किसी और को वोट दिया और मतलब ज़्यादातर लोगों ने 90% वोट लोगों ने किसी और को वोट दिया और कोई और रिप्रेजेंटेटिव बन गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, फ्री और फेयर इलेक्शन होना चाहिए, ठीक है। अब इंडिया की बात करते हैं। इंडिया में जो पॉलिटिक्स है ना यार, आपको पता ही होगा कि इंडिया में बहुत सारी पार्टी है, तो पॉलिटिकल कंपटीशन तो होगा ही, कंपटीशन तो होगा ही जब बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी होगी। तो ये पॉलिटिकल पार्टी के क्या डेमोक्रेटिक है, यानी बहुत सारी जब पॉलिटिकल पार्टी होती है, जब कंपटीशन होता है उसमें, तो क्या नुकसान है उसके। सबसे पहला नुकसान तो यार ये है कि in the name of political party many unwanted practices are followed. इसका मतलब पार्टी के नाम पे बहुत बुरी बुरी चीज़ें भी होती हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि गुंडागर्दी मचाते हैं बहुत सारे लोग पार्टी के नाम पे कि हम कांग्रेस से हैं, हम बीजेपी से, हम आपसे, हम जो करना चाहे कर सकते हैं। तो पार्टी के नाम पर, एक पॉलिटिकल चीज़ के नाम पर बहुत अनवांटेड प्रैक्टिसेस होती है। जैसे कि आपको पता है कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर किसी के घर पे कब्जा कर लेते हैं और कहते हैं अब किसी से भी बोल दो हम खाली नहीं करेंगे, ऐसा वाला, तो ये भी गलत है। सेकंड पॉइंट है create a sense of disunity. देखो एक तरह से आप कह सकते हो कि जो पॉलिटिकल पार्टी है ना वो हमारे देश को तोड़ती है। तोड़ती कैसे है? अपने अब जीतने के लिए वो क्या करती है, रिलीजियस का, अपने धर्म का वो उठाती है, फ़ायदा उठाती है। वो कहती है यार ये जो रिलीजन है ये रिलीजन ख़राब है, आप हमको वोट दो, मैं आपके रिलीजन को प्रमोट करूँगा। तो ये सारी, तो इससे ना सोसाइटी के बीच में डिसयूनिटी यानी टूटता है, टूटती है सोसाइटी, जो कि एक गलत पॉइंट है, डीमेरिट है। थर्ड पॉइंट है party level allegation against each other by using dirty tricks and win election to win election. अब क्या करती है पार्टीज के कुछ मेंबर क्या करते हैं, दूसरी पार्टी पे गलत गलत आरोप लगाते हैं और डर्टी ट्रिक्स खेलते हैं इलेक्शन में जीतने के लिए। जैसे कि मान लो कोई एक जगह पे इलेक्शन हो रहा है तो दूसरे ने, मतलब दो बंदे खड़े हुए हैं तो एक ने दूसरे पे मर्डर का आरोप लगा दिया है, किसी भी चीज़ का आरोप लगा दिया सिर्फ और सिर्फ जीतने के लिए। तो ये बहुत गलत पॉइंट है, गलत चीज़ है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका long term and sensible policies could not be formatted. इसका मतलब है कि देखो अगर कंपटीशन होता है ना तो एक पॉलिटिकल पार्टी अगर जीत जाती है तो वो है ना कोई रिफॉर्म लाने नहीं, जो जो हार जाती है वो कोई रिफॉर्म लाने नहीं देती, हमेशा टांग अड़ा देती है। तो ये भी एक कंपटीशन का एक बुरा है, क्योंकि कंपटीशन होता है इसी की वजह से लोग क्या करते हैं दूसरे को आगे नहीं आने देते और दूसरा कोई अच्छा काम कर रहा हो तो उसको भी रोकते हैं। नेक्स्ट है आपका कि good people do not enter in politics. देखो ये तो बड़ा अच्छा पॉइंट है, जो अच्छे लोग होते हैं वो एक्चुअल में पॉलिटिक्स में आना ही नहीं चाहते और ना आ सकते हैं, ठीक है। अगर कोई अच्छा पर्सन पॉलिटिक्स में आता है तो कहते हैं वो भी ख़राब हो जाता है। और पहली बात तो Good people do not enter in politics. तो जो अच्छे लोग होते हैं वो तो पॉलिटिक्स में एंटर ही नहीं करते, उनको लगता है कि यार हमारी लाइफ जैसी चल रही है वैसी चलनी चाहिए, हमें कोई ज़रूरत नहीं है पॉलिटिक्स में आने की। और बुरे, इसकी वजह से बुरे लोग पॉलिटिक्स में आते हैं, फिर वो धोखाधड़ी करते हैं और ये बुरे काम काम बुरे काम करते हैं, ठीक है। अब पॉलिटिकल, ऐसा नहीं है कि सारे के सारे बुरे पॉइंट है, पॉलिटिकल कंपटीशन के कुछ अच्छे पॉइंट भी हैं। तो वो अच्छे पॉइंट क्या है वो हम देखते हैं। पहला पॉइंट तो ये है, election are good because they force ruling party to perform. सबसे पहला पॉइंट तो है कि देखो इलेक्शन है ना अच्छे भी माने जाते हैं क्योंकि ये क्या करता है, पार्टी पे प्रेशर डालता है जो जीतती है। अब मान लो आपने किसी को वोट दिया, वो जीत गया, अब उसको आपके लिए काम करना ही पड़ेगा, उसको आपके एरिया के लिए काम करना ही पड़ेगा, क्योंकि उसे पता है कि अगर उसने काम नहीं किया तो अगली बार हम किसी और को वोट दे के जितवा देंगे। तो यही है, election are good because they perform the ruling party to perform. The government is aware that it will be voted out of party if they does not perform as the people expected. यानी अगर लोगों के बताया हुआ काम, लोगों की सोच वाला काम अगर आपने नहीं किया तो जो लोग हैं वो लात मार के आपको बाहर कर देंगे, मतलब दूसरे को वोट दे के जितवा देंगे नेक्स्ट टाइम, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि it forces party and leader to perform so the competition is good. इसका मतलब है कि आ, क्या करते हैं, इससे क्या होता है, देखो अगर एक ही पार्टी खड़ी होती है तो कंपटीशन नहीं होता, अब वो कुछ भी करे, बट बहुत सारी पार्टी खड़ी होती है ना, तो इससे क्या होता है, कंपटीशन होता है जब, तो लोग अच्छा करना चाहते हैं, मतलब जो पॉलिटिकल लीडर है वो और अच्छी अच्छी स्कीम लाते हैं, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। नेक्स्ट पॉइंट है, लोगों के लिए अच्छा होता है इससे कि जब लोग, जो पार्टीज़ हैं वो अलग अलग स्कीम लेकर आती है, अच्छी अच्छी स्कीम लेकर आती है, तो इससे लोगों का भी फायदा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, political competition may cause division for some ugliness but it finally help to force political party and leader to serve the people. हाँ, मैं, हम ये बात मानते हैं कि पॉलिटिकल कंपटीशन है ना सोसाइटी को डिवाइड करती है और कुछ गलत काम भी होते हैं, बट ये है कि but it really helps to force political leader to serve the people. But ये क्या करती है, फोर्स भी करती है। देखो हर पॉलिटिकल लीडर जहाँ तक मैं जानता हूँ होते हैं, ख़राब होते हैं यार। देखो 90% हमारे इंडिया में पॉलिटिकल लीडर ख़राब हैं, 100% भी बोल दूँ तो गलत नहीं होगा, हर ख़राब है, सारे के सारे पॉलिटिकल लीडर, लीडर ख़राब है, कुछ कुछ अच्छे हैं। बट अगर वो 90% अपनी जेब में डालते हैं ना तो 10% तो लगाते हैं, बट अगर पॉलिटिकल कंपटीशन होता ही ना तो वो 100 का 100% अपनी जेब में रखते। तो इसलिए पॉलिटिकल लीडर को फो मतलब पॉलिटिकल लीडर को लोगों को सर्व करना ही पड़ता है, और वो इसलिए ही क्योंकि पॉलिटिकल कंपटीशन है, उसको पता है कि अगर हमने लोगों के लिए काम नहीं करा तो दूसरे वाले को जितवा देंगे और दूसरे वाला इसका फ़ायदा भी उठाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है ये हमारे what is the system of election in India. बच्चों को पता होगा ही कि यार इलेक्शन में क्या क्या होता है।
थोड़ा बहुत तो आपको पता ही होगा। वैसे मैं एक बता दूँगा कि प्रोसेस क्या होती है इलेक्शन में, बट पहले हम जान लेते हैं दो तीन चीज़ें। सबसे पहले जनरल इलेक्शन क्या होता है, ठीक है। General election are held in all the constituency at the same time, either on the same day और within the few day. General election तब होता है जब हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में, ऑल द कॉन्स्टिट्यूएंसी, जब पूरे इंडिया में वोट होता है, दैट इज जनरल इलेक्शन। मैं आपको बताता हूँ कैसे। अभी ये दो हज़ार नाइनटीन में जब इलेक्शन हुआ था लोकसभा, लोकसभा के जो इलेक्शन होते हैं ना, उनको हम जनरल इलेक्शन कहते हैं। क्यों? क्योंकि उस टाइम पूरे इंडिया में इलेक्शन होता है, ठीक है, पूरे इंडिया में इलेक्शन होता है, जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। कॉन्स्टिट्यूएंसी का भी मतलब देख लो बुक के, जैसे आप चैप्टर के एंड में है ना लिखी लिखी है वैसे इसकी डेफिनेशन, मैं बता देता हूँ। कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब होता है एक ज्योग्राफिकल एरिया, एक एरिया को हम कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं जहाँ पर, जहाँ पर एक एमएलए खड़ा होता है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लो कोई पर्सन है जो पश्चिम विहार में रहता है, दिल्ली के अंदर पश्चिम विहार में रहता है, तो पश्चिम विहार एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, समझ गए। तो एक जियोग्राफिकल एरिया है वो। तो यानी जब जो जब इलेक्शन के अंदर हर कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर इलेक्शन होता है सेम टाइम पे या एक दो दिन छोड़ के, तो हम उसको जनरल इलेक्शन कहते हैं, जो कि इंडिया में होता है लोकसभा के टाइम। जब लोकसभा, लोकसभा एक पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट का एक पार्ट है लोकसभा, आपने देखा होगा न्यूज़ चैनल में ना बहस होती है, कोई भाषण वाषण देते हैं, तो ये लोकसभा में ही होता है। तो लोकसभा के जब इलेक्शन होते हैं ना, तो उसको हम जनरल इलेक्शन कहते हैं। अब बाई इलेक्शन क्या होता है? कभी कभी क्या होता है, कुछ कुछ पॉलिटिशियन है ना अपने टाइम से पहले ही हो लेते हैं, मतलब टाटा बाय बाय कर देते हैं सोसाइटी को, <laughs> मतलब हो जाती है उनकी कुछ बीच में डेथ वगैरह हो जाती है, तो सीट खाली हो जाती है। तो उस खाली सीट के लिए जब इलेक्शन होता है तो उसको हम बाई इलेक्शन कहते हैं। Sometimes election is held only for the one constituency और two constituency for fill the post caused by death और the resignation of the member. जब यहाँ तो उन मेंबर की डेथ हो जाए जो जो जीते थे, या वो रेजिग्नेशन दे दे कि भैया मेरे को पॉलिटिक्स नहीं खेलनी, तो तब आपको वहाँ पर इलेक्शन करवाना पड़ता है, ठीक है। अब कॉन्स्टिट्यूएंसी, इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी, कॉन्स्टिट्यूएंसी तो वैसे मैं आपको बता ही चुका हूँ क्या होता है, बट डेफिनेशन भी इंपॉर्टेंट है तो देख लेते हैं। तो the country is divided into two, the country is divided into different area based on the population for the purpose of election, election which are called electoral electoral constituency. इसका मतलब है कि हमारी कंट्री बहुत ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में बटी होती है, ठीक है, बेस्ड ऑन पॉपुलेशन, पॉपुलेशन के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में बटी हुई होती है, तो उसी को हम इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं, ठीक है, वही ज्योग्राफिकल एरिया ही हो गया, ठीक है। अब for Lok Sabha election the country is divided into 543 constituency. याद रखना ये ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, लिख लो कहीं भी, बट याद होना चाहिए। नोट्स का देखो एक बात मैं आपको बता दूँ, नोट्स निकालने, नोट्स देखने के बाद ऐसा नहीं है कि फ़ोन में ही रखो, आप प्रिंट आउट निकालो और पेज से पढ़ो। ये फ़ोन वाला है ना, ये सिस्टम नहीं चलता, बस ये ये धोखाधड़ी होती है, बस फ़ोन से किसी कोई पढ़ाई नहीं होती। बस प्रिंट निकालो, वीडियो देखो, वीडियो देखने के बाद नोट्स पढ़ो और उसके बाद पूरा चैप्टर होगा। ऐसे नहीं है कि फ़ोन से पढ़ लिया हाँ बहुत है, नोट्स को प्रिंट आउट कराओ, ठीक है। अब लोकसभा में एंड लोकसभा का जब इलेक्शन होता है ना, तो इलेक्शन में लोकसभा में पूरे इंडिया में 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी, यानी 543 सीटें हैं, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूएंसी को आप सीटें भी बोल सकते हो। तो लोकसभा का जब इलेक्शन होता है तो इंडिया को 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांट बांट दिया जाता है। अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो दिल्ली में सिर्फ सात कॉन्स्टिट्यूएंसी है लोकसभा की सीट की, ठीक है। ये अ, अगर आपको नहीं आया, वैसे तो हंड्रेड परसेंट आ ही गया होगा समझ के मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, मतलब 543 भाग में बांट दिया जाता है इंडिया को लोकसभा के लिए। सिमिलरली अब ये तो हो गया पूरा इंडिया का, बट जब स्टेट में भी तो इलेक्शन होते हैं, स्टेट में जब लोकसभा में जो जीतता है ना, लोकसभा की सीट जो जीतता है उसको हम कहते हैं एमपी। एमपी यानी मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट, याद रखना ये एमपी कहते हैं, मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं। एंड जो स्टेट में जीतता है, यानी ये जब स्टेट में भी तो इलेक्शन होते हैं सीएम के लिए, देखो लोकसभा का जब इलेक्शन होता है तो वो होता है पीएम के लिए, प्राइम मिनिस्टर के लिए, ठीक है। और जो स्टेट के लिए इलेक्शन, स्टेट में इलेक्शन होता है वो होता है सीएम के लिए, चीफ मिनिस्टर के लिए। जैसे दिल्ली में अभी होने वाले इलेक्शन, तो वो किसके लिए है? वो हमारे सीएम के लिए कि हमारा अगला सीएम कौन बनेगा। जैसे हरियाणा में हुए थे तो हरियाणा में सीएम कौन बनेगा, पर जब पूरे इंडिया में होता है तो वो होता है पीएम के लिए। और जो जब स्टेट में होता है इलेक्शन तो उस उसमें है ना एमएलए होता है, स्टेट जो जीतता है स्टेट के, स्टेट में स्टेट की अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है, तो जो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीतता है उसको एमएलए कहते हैं। जब लोकसभा की कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीतता है तो हम उसको एमपी कहते हैं। आ सकता है Lok Sabha is equal to MP and state assembly is equal to MLA, यानी मिनिस्ट्री ऑफ लेजिस्लेचर लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है। अब आते हैं बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक, ये बड़ा बढ़िया है, आपको समझ आएगा, सारी समझ आएंगे, बट ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बड़ा मजा आएगा ये देखते हुए। अब रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या होता है? रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है, नाम से ही आपको पता चल रहा है, जो कॉन्स्टिट्यूएंसी, जो एरिया रिजर्व हो। अब किसके लिए रिजर्व हो? एससी और एसटी के लिए। जो कॉन्स्टिट्यूएंसी एससी और एसटी के लिए रिजर्व हो। अब रिजर्व का मतलब क्या होता है? यानी कि यहाँ पर अगर कोई बंदा खड़ा होगा ना, तो वो या तो एससी होगा या एसटी होगा। मतलब खड़े होने के लिए इलेक्शन में आपको एससी या एसटी होना ज़रूरी है, ठीक है। तो जैसे कि मैं अगर आपको बताऊं, अगर मैं मादीपुर के इलाके की बात करूं तो दिल्ली के अंदर एक एरिया है, तो वहाँ पर ये सीट जो मादीपुर की है वो रिजर्व है। रिजर्व है इसका मतलब यहाँ पर जो खड़ा हो सकता है ना, वो या तो एससी से होगा या एसटी से होगा, ठीक है। और पूरे इंडिया की बात करूं तो पूरे इंडिया में 84 ऐसी जगह हैं जो एससी के लिए रिजर्व है और 47 ऐसी है जो एसटी के लिए रिजर्व है, ठीक है। At the local and the district level the reservation system is extended to other weaker section like women और ओबीसी, और कुछ कुछ जगह पर वुमेन और ओबीसी के लिए भी रिजर्व करी गई है कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है। अब जब इलेक्शन होता है ना तो बनाई जाती है वोटर लिस्ट। अब, अब चलो ठीक है, अब आपकी थोड़ी सी वो हो जाए, क्वेश्चन वगैरह हो जाए। अब ये बताओ पहले तो वोटर लिस्ट होता क्या है? वोटर लिस्ट तो वैसे मैं बताऊंगा क्या होता है, बट ये बताओ वोट देने का राइट किसे होता है, वो नीचे कमेंट करके बताना मेरे को कि इंडिया के अंदर वोट कौन दे सकता है, ठीक है। वैसे मैं थोड़ी देर बाद बता ही दूंगा, बट ठीक है। तो पहली बात तो मैं बताता हूँ कि वोटर लिस्ट होती क्या है। वोटर लिस्ट वो होती है, ये एक लिस्ट होती है जो कौन निकालता है, election commission, election commission of India. Election commission of India का मतलब होता है जो हमारे यहाँ पर इलेक्शन करवाती है ना, वो इलेक्शन कमीशन करवाती है, याद रखना। कौन करवाता है इलेक्शन? इलेक्शन कमीशन करवाती है। और यहाँ पर उस वो है ना एक लिस्ट बनाती है जिसमें ये लिखा होता है कि कौन कौन से लोग एलिजिबल है वोट देने के लिए। तो कौन कौन से लोग एलिजिबल है वोट देने के लिए? 18 साल से ऊपर। 18 साल से ऊपर, चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, अदर जेंडर हो, कोई भी कलर्स, कोई भी कास्ट, कोई भी क्रीड का हो, कोई भी रिलीजन का हो, कोई भी जेंडर का हो, उस सबको वोट देने का राइट है, ठीक है। 18 साल से ऊपर सबको, ओके, ये याद रखना। तो वोटर लिस्ट क्या होती है? वोटर लिस्ट होती है जो वोट देने के लायक लोग होते हैं उनकी एक लिस्ट होती है, एंड इलेक्शन कमीशन वो लिस्ट निकालती है जब जब इलेक्शन होते हैं। 18 साल से ऊपर का कोई भी वोट दे सकता है। अब नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट, अब नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट का मतलब क्या होता है? एनीवन, जो भी बंदा इलेक्शन में खड़ा होना चाहता है ना, वो होता है कैंडिडेट, ठीक है। नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट का मतलब क्या होता है? यानी अगर कोई बंदा खड़ा होना चाहता है तो वो कैसे खड़ा होगा। सबसे पहले तो क्या क्या क्राइटेरिया है वो सुन लो। Anyone who can vote, या कोई भी वोटर जो वोट डालता है वो इलेक्शन में खड़ा हो सकता है, समझ गए आप। यानी कि anyone who can voter can become the candidate in election, मतलब जो बंदा वोट मतलब वोट दे सकता है वो इलेक्शन में खड़ा भी हो सकता है इंडिया के अंदर, ठीक है। बट एक कंडीशन है, एक कंडीशन कौन सी है वो कंडीशन? पहली कंडीशन तो ये है कि बंदा 25 साल से ऊपर होना चाहिए, अगर उसको कम मिनिमम एज है, कम से कम 25 साल का तो होना ही चाहिए, ठीक है। अब क्या होता है, 25 साल से ऊपर है वो, तो वो क्या करता है, किसी भी पार्टी से वोट लड़ता है। यानी पार्टी कैसे, मान लो मैं क्या करूँगा, मान लो मैं खड़ा होना चाहता हूँ इलेक्शन में, तो या तो मैं नॉर्मल से खड़ा हो जाऊँगा, खुद ही अकेला खड़ा हो जाऊँगा, या मैं किसी पार्टी का सपोर्ट लूँगा। यानी मैं जाऊँगा बीजेपी के पास या कांग्रेस के पास या आपके पास कि आप है ना मेरे को अपना नाम दो। तो पार्टी क्या करती है, पार्टी नॉमिनेट करती है कुछ कैंडिडेट को, अपना सिंबल देती है और अपना सपोर्ट देती है, ठीक है। और party nomination is often called as ticket, समझ रहे हो आप। जो पार्टी है जैसे बीजेपी और ये है, ये टिकट देती है कुछ लोगों को, कुछ कैंडिडेट को जिनको वो चूज़ करती है उसको टिकट देती है। तो फिर वो क्या कहलाएगा, वो बंदा जिसको टिकट मिल गई वो फिर मान लो जिसने बीजेपी की टिकट ली तो वो बीजेपी का कैंडिडेट हो गया, जिसने कांग्रेस की टिकट ली वो कांग्रेस का कैंडिडेट हो गया, ठीक है। 25 साल से ऊपर, अब उसके उसको पार्टी की टिकट भी मिल गई। अब टिकट मिल गई, अब वो क्या करेगा, वो जाएगा इलेक्शन कमीशन के पास, इलेक्शन कमीशन के पास जाएगा, जो इलेक्शन करवाती है उनके पास जाएगा और भरेगा एक नॉमिनेशन फॉर्म। क्या भरेगा, एक फॉर्म भरेगा। फॉर्म में अपनी फॉर्म भरेगा और कुछ पैसे जमा कराएगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट। सिक्योरिटी डिपॉजिट क्यों होता है, मान लो यार अभी उसने बोला कि मैं इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ, तो फिर जो इलेक्शन कमीशन है वो वो मशीन के अंदर उसका नाम वगैरह फीड करेगी, ये सारी की सारी टेक्नोलॉजी वगैरह चीज़ यूज़ करेगी। तो उससे अब फिर बाद में उसने मान लो मना कर दिया कि मैं नहीं कर रहा, तो इलेक्शन कमीशन के तो पैसे बर्बाद जाएंगे ना, उसका नाम वाम लिखा है मशीनों पे, तो तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए उसको थोड़ा सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा कराना पड़ता है, एक फॉर्म भरना पड़ता है नॉमिनेशन फॉर्म, और एक सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाना पड़ता है। अब एक न्यू सिस्टम भी, ठीक है, उसके बाद वो, उसके बाद है ना फाइनल लिस्ट निकालती है इलेक्शन कमीशन कि कौन कौन लड़ सकता है और कौन कौन नहीं लड़ सकता, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं जो हमें फॉलो करनी पड़ती है इंडिया के अंदर जब a new system is declare has to introduce on the direction of the Supreme Court, every candidate has to make legal declaration and giving the detail. यानी एक है ना नया सिस्टम पास हुआ है, हमारी सुप्रीम कोर्ट ने पास किया है, उसने बोला है कि फॉर्म मतलब नॉमिनेशन फॉर्म के साथ साथ जो कैंडिडेट है जो खड़ा होना चाहता है इलेक्शन में, उसको ना कुछ और डिटेल भी देनी पड़ेगी। क्या क्या डिटेल देनी पड़ेगी वो बताता हूँ। वन टू थ्री, तीन डिटेल देनी पड़ेगी। पहला तो serious criminal case pending against the candidate, अगर उस पर कोई सीरियल क्रिमिनल केस है ना तो वो वो भी बताना पड़ेगा क्रिमिनल को कि उसके ऊपर कौन सा केस वगैरह चल रहा है। दूसरा है detail of asset, liability and the candidate of his and her family, यानी उसे क्या बताना पड़ेगा कि उसकी लाइबिलिटी क्या है, मतलब उस पर उसके पास कितना पैसा है या कितने उधार हैं ये भी बताना पड़ेगा, और फैमिली मेम्बर के नाम वगैरह भी बताने पड़ेंगे, और अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ये तीन चीज़ें बतानी पड़ेगी। अगर वो गलत बताता है, या देखो आप देखोगे कि इलेक्शन के टाइम में ना बहुत पैसों को मतलब ये बताया जाता है कि यार इसके पास इतना पैसे है, पता कैसे चलता है लोगों को, ये पता ऐसे चलता है, वो जब इलेक्शन कमीशन को फॉर्म देते हैं ना तो फॉर्म में ये सारी सारी डिटेल भरते हैं, फिर पता चल जाता है लोगों को कि हाँ यार इसके पास इतना इतना पैसा है। अगर गलत होती है डिटेल, इलेक्शन कमीशन देखती है कि ये गलत है डिटेल, तो डिस्क्वालीफाई कर देती है उसको कि भैया घर बैठो आप, इलेक्शन इलेक्शन नहीं मत लड़ो, बस की नहीं है आपकी, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें देनी पड़ती है। अच्छा एक और बात याद, आपने देखो इतनी मेहनत तो करवा रहे हो मेरे से, ठीक है, बट ट्राई करना कि वीडियो को आ, मतलब मैंने देखा है बच्चे वीडियो देख लेते हैं, उनको अच्छी भी लगती है, समझ भी आता है, कमेंट भी करते हैं सर वेरी गुड। एक एक बच्चे की कमेंट थी, तो अगर मैं दिखाता हूँ आपको <laughs> क्या कमेंट किया उसने। सभी की पहुंच में हो और सब लोगों को।
तो थैंक यू सो मच यार, आप इतना सपोर्ट कर रहे हो। बट मैंने देखा बहुत सारे बच्चे वीडियो देख लेते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो सब्सक्राइब भी करो यार चैनल को, लाइक शेयर भी करो, सब्सक्राइब भी करो। तो चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, दैट इज़ इलेक्शन कैंपेन। अब मान लो हमें इलेक्शन में उसको नॉमिनेशन भी मिल गया, इलेक्शन कमीशन ने बोल दिया कि आप इलेक्शन लड़ सकते हो। अब ये बताओ कि लोगों को कैसे पता चलेगा कि हाँ बंदा कोई खड़ा हुआ है इलेक्शन में। अब वो क्या करता है, इलेक्शन कैंपेन करता है। इलेक्शन कैंपेन का मतलब होता है एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट का मतलब वो बताता है कि हाँ भैया मैं खड़ा हो रहा हूँ, वोट देना मेरे को, वो पैसे वगैरह खिलाता है, ये सारी की सारी चीज़ें करता है। इलेक्शन कैंपेन का मतलब होता है वो क्या करता है, मतलब कैंपेनिंग करता है, अपनी अपनी कैंपेनिंग करता है और अपनी एडवर्टीजमेंट करता है, ठीक है। तो political parties try to focus public attention and the bigger issue during the election campaign. अब देखते हो कि अब इलेक्शन कैंपेन में बहुत बड़ी बड़ी रैलियाँ निकाली जाती है, इलेक्शन के टाइम में वो इलेक्शन कैंपेन ही होता है, रैलियाँ निकाली जाती है और बोलते हैं कि हम ये करवा देंगे, बिजली के बिल कम करवा देंगे, ये करवा देंगे, वो करवा देंगे। तो ये सारे के सारे काम करते हैं, बिगर इशू पे बात करते हैं वो। सेकंड है, in election campaign political party have to agree the model of a code of conduct. कुछ कोड ऑफ कंडक्ट है, कुछ रूल्स और रेगुलेशन को मानना पड़ता है इलेक्शन में, इलेक्शन कैंडिडेट को। क्या क्या है, पहले तो आप लोगों को पैसे देकर वोट नहीं कर, वोट खरीद नहीं सकते। दूसरा कि ऐसा नहीं है कि आप रिलीजन के कि मे, मेरे को, मैं हिंदू हूँ मेरे को वोट दो, मैं मुस्लिम हूँ इस इलाके में मुस्लिम ज़्यादा रहते हैं तो मेरे को वोट दो, ऐसा नहीं कर सकती वो, ठीक है। तो ये गलत होगा। तो कुछ रूल एंड रेगुलेशन को भी फॉलो करना पड़ता है इलेक्शन में जो भी कैंडिडेट खड़े होते हैं पॉलिटिकल पार्टी को। अब ये कैंपेनिंग कब चलती है, ये कैंपेनिंग क्या चलती है, जब मतलब ये कैंपेनिंग आप कर, कम कर, कब कर सकते हो, आपको ना दो हफ्ते का टाइम मिलता है ये कैंपेनिंग करने के लिए। जैसे ही फाइनल लिस्ट निकलती है कि हाँ ये ये लोग हैं जो इलेक्शन में खड़े हो सकते हैं, और जब डेटिंग, जब डेट ऑफ पोलिंग यानी वोटिंग, जैसे ही वोटिंग की डेट जब अनाउंस होगी और मतलब कैंडिडेट का जब नाम अनाउंस होगा उससे उस दिन से लेकर जब इलेक्शन की डेट अनाउंस होगी उस दिन के बीच में, यानी इन दो हफ्ते के बीच का टाइम मिलता है, वहाँ उस टाइम तक वो कर सकते हैं, मतलब कैंपेनिंग वगैरह, भाषण वगैरह दे सकते हैं, ठीक है। और जब वोट वोट जो जहाँ पर दिया जाता है ना उसको हम पोल कहते हैं, जहाँ पर वोट देने दिया जाता है फाइनल इलेक्शन में, election day when the voter cast और vote they poll their vote, poll their vote. Poll का मतलब होता है वोट देना एक तरह से। पोलिंग बूथ कहते हैं जहाँ पर वोट देने जाते हैं। अब देखो किसी किसी का आपने देखा हो अपने पेरेंट्स को वोटिंग के डेज पे जाते हुए, कभी वो स्कूल में वोट देने जाते हैं, कहीं कहीं देने जाते हैं, तो उसे कहते हैं पोलिंग बूथ, ठीक है, जहाँ वोट देने जाते हो। पोल का मतलब होता है वोट, ठीक है। अब what make India a democratic India, what make India election democratic, what make election in India democratic. मतलब इंडिया में जो इलेक्शन होता है ना उसको डेमोक्रेटिक इलेक्शन यानी एक अच्छा इलेक्शन हम क्यों मानते हैं? इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन। मैं आपको बता दूँ कि बहुत सारी कंट्री में ना वोट तो होते हैं बट फ्री एंड फेयर नहीं होते, क्योंकि वहाँ पर एक अच्छा इलेक्शन कमीशन नहीं है, धोखाधड़ी होती है इलेक्शन में, ठीक है। तो क्या है हमारे इलेक्शन कमीशन के पास पावर, वो देखते हैं। In India election are conduct by the independent and very powerful election commission which enjoy same kind of independence and judiciary enjoy. मैंने आपको बताया था कि जो हमारे देश की कोर्ट वगैरह है, जुडिशरी है, उसके पास बहुत पावर है, उसकी पावर पे कोई रोक नहीं लगा सकता। मतलब अगर पीएम पे, सीएम पे किसी पे भी केस होगा तो जुडिशरी वही फैसला सुनाएगी जो सही है। तो वैसी ही पावर हमारे इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन के टाइम में मिलती है, ठीक है। उस समय क्या क्या पावर मिलती है वो देखो। It implement the code of conduct and punish any candidate और the party that violated. यानी वो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है इलेक्शन के टाइम में। अगर कोई भी कैंडिडेट या कोई भी पार्टी वो रूल्स और रेगुलेशन को मानती नहीं है या उसको तोड़ती है तो उसको पनिश कर सकता है, या तो निकाल देगा बिल्कुल वोटिंग, मतलब कि भैया घर बैठो कोई इलेक्शन लड़ने की ज़रूरत नहीं है, या तो ये बोल देगा या उस पर कुछ फाइन वगैरह लगा देगा या कुछ ऐसे कर देगा, ठीक है। ये पावर होती है इलेक्शन कमीशन के पास। During the election period, election period के टाइम में the election commission can order the government to follow the some guidance to prevent use of misuse of government power to enhance the chance to win election और transfer the some government official. इसका मतलब है कि इलेक्शन के टाइम जो इलेक्शन कमीशन है वो चाहे ना तो गवर्नमेंट पे भी, गवर्नमेंट को भी बोल सकती है कि भैया आप इस, ये इलेक्शन चल रहा है, अब आप मेरी बात मानो। तो उस टाइम इलेक्शन जो गवर्नमेंट है उसको भी इलेक्शन कमीशन की बात माननी पड़ती है, ठीक है, कि गवर्नमेंट अपनी पावर का यूज़ ना कर पाए और दोबारा उसी की गवर्नमेंट ना आ जाए जो अभी गवर्नमेंट चल रही है। तो इसके लिए इलेक्शन कमीशन ट्राई करती है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो, तो वो गवर्नमेंट को भी बोलती है कि इस इलाके में आप नहीं घूम सकते, ये ऐसी ऐसी चीज़ें आप नहीं कर सकते, समझ गए। When the election, when on election duty, government officer work under the control of EC, not the government. जब इलेक्शन चलता है ना तो आपने देखा होगा बहुत सारे पुलिस वाले खड़े होते हैं, तो उस टाइम वो पुलिस वाले गवर्नमेंट के नहीं होते, उस टाइम वो जो ऑफिसर है वो गवर्नमेंट के नहीं होते, उस टाइम वो होते हैं इलेक्शन कमीशन के। तो यानी इलेक्शन कमीशन बोलेगी कि आप यहाँ खड़े हो तो वो वहीं खड़ा होगा। अगर अगर वो बोलते हैं कि किसी भी बंदे को अंदर मत आने दो, चाहे वो गवर्नमेंट का हो चाहे कहीं का भी हो, तो उसे बात माननी पड़ेगी। तो यानी वो उस टाइम इलेक्शन कमीशन के जो, जो गवर्नमेंट ऑफिसर होते हैं वो इलेक्शन कमीशन के अंदर काम करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका the chief of the election commission is appointed by the president. आपको एक बात बता दूं, ये वाला पॉइंट रह गया पहले तो ये पढ़ते हैं। When the election official came to the opinion that polling was not fair, अगर okay, Even the entire constituency they order to repoll. इसका मतलब है कि मान लो जो भी इलेक्शन का ऑफिशियल है, जो भी ऑफिसर है इलेक्शन का, जो वहाँ देख रहा है इलेक्शन को, अगर उसे लगता है कि जो वोटिंग हो रही है वो ढंग से नहीं हो रही या फ्री एंड फेयर नहीं हो रही, उसे धोखाधड़ी का कुछ पता चल जाता है, तो वो क्या कर सकता है, पूरी की पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में दोबारा वोट करने की पर, वो भी दे देगा। मतलब सारे वोट को मतलब हटाओ, अब दोबारा इलेक्शन होंगे, वो ये ऑर्डर भी दे सकते हैं। देखो कितनी ज़्यादा पावर है। जो हमारा चीफ कमिश्नर ऑफ इलेक्शन है, यानी जो इलेक्शन इलेक्शन कमिश्नर है, जो सबसे इलेक्शन को का सबसे बड़ा जो हेड होता है, उसको प्रेसिडेंट चुनता है। बट एक बार चुनने के बाद वो प्रेसिडेंट की भी नहीं सुनता, मतलब उसे किसी की सुनने का वो वही करेगा जो उसको सही लगता है, ठीक है, और जो सही है ना वो प्रेसिडेंट की बात सुनेगा और ना गवर्नमेंट की बात सुनेगा, यानी इतनी पावर आ जाती है उसके पास, ठीक है। But once appointed C E C यानी chief commissioner of chief election commissioner is not answerable to president और द गवर्नमेंट, यानी दोनों में से किसी की बात मानने की ज़रूरत नहीं है उसे, ठीक है। Every political party and the candidate get the fair and equal chance. वो क्या क्या चीज़ें देखती है ये बता रखा है। तो सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन ये देखती है कि हर पॉलिटिकल पार्टी को और हर बंदे को इक्वल चांस मिले, किसी के साथ धोखाधड़ी ना हो, ठीक है। कि मान लो एक ऐसा ना हो कि एक धर्म के नाम पे वोट मांग रहा है तो उसको चलो कोई नहीं लड़ लो, ऐसा नहीं होना चाहिए। सबको इक्वल चांस मिलना चाहिए, सब रूल्स और रेगुलेशन के, एक ने रूल तोड़ा तो उसको कुछ नहीं कहा, दूसरे ने तोड़ा तो उसको बोला कि घर बैठो, ऐसा नहीं होगा। इलेक्शन कमीशन देखती है कि सबके साथ इक्वल हो, इक्वल रूल वगैरह उनके लिए equal follow. According to the according to our election law no political party और द कैंडिडेट कैन, कुछ ये चार पाँच चार चीज़ें ये इलेक्शन कमीशन ध्यान रखती है कि कोई भी कैंडिडेट ये सारे काम ना करे। पहला तो ब्राइब और द थ्रेटन वोटर, जो वोटर है उनको डराए ना और उनको पैसे ना दे, रिश्वत ना दे कि आप ये करो यार, मेरे को वोट देना, ऐसा नहीं कर सकती। Appeal to them in the same name of caste and religion, मतलब नाम पे और अपने धर्म के नाम पे और अपनी जाति के नाम पे वोट नहीं मांग सकता, बट इंडिया में बहुत होता है ऐसे। Use government resources for the election campaign, मतलब आप गवर्नमेंट की गाड़ियाँ वगैरह इलेक्शन में यूज़ नहीं कर सकते। नेक्स्ट है कि जब लोकसभा के इलेक्शन होते हैं तो उसमें 25 लाख और जब स्टेट के इलेक्शन होते हैं तो उसमें 10 लाख, इन दोनों से ज़्यादा पैसे नहीं लगा सकते। अगर आप ज़्यादा पैसे लगाते हो तो फिर जो हमारी इलेक्शन कमीशन है वो आप पे फाइन लगा सकती है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें। अब एक्सेप्टेंस ऑफ इलेक्शन, आपको पता है कि अगर मैं दूसरी कंट्री की बात करूँ, यूके, कनाडा, मतलब ऐसी कंट्री की बात करूँ, तो वहाँ पर धीरे धीरे है ना, जब जब वोट होते हैं लोगों की संख्या कमी होती जा रही है। क्यों कम होती जा रही है कि लोगों का जो विश्वास है ना उनके इलेक्शन कमीशन से उठ गया है। बट इंडिया में ऐसा नहीं है, हमेशा इलेक्शन में ग्राफ भी दे रखा होगा आपकी बुक में, इलेक्शन के जो, जो लोग वोट देने आते हैं ना, उनकी संख्या धीरे धीरे बढ़ रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि उनको विश्वास है। अब विश्वास क्यों है? क्योंकि देखो बहुत ही कम इंडिया में ऐसा होता है कि जो पार्टी जिसकी गवर्नमेंट होती है ना वहाँ पर, वो दोबारा वोट जीत ही नहीं पाता, मोस्टली नहीं जीत पाता, समझ रहे हो। यानी इतना फेयर होता है कि मान लो अभी मान लो यहाँ पर जैसे कि अभी हरियाणा की बात करें, मान लो हरियाणा में अभी कांग्रेस की सरकार, एग्जाम्पल है, मान लो अभी कांग्रेस की सरकार है, तो दोबारा जब इलेक्शन होते तो कांग्रेस की सरकार नहीं आ पाती। तो इससे क्या पता चलता है इलेक्शन कमीशन ने बहुत ढंग से काम किया है कि वो जिसकी गवर्नमेंट है उससे भी नहीं डरती, ठीक है। इसलिए लोग उस इलेक्शन कमी जो भी आउटकम आता है, जो भी रिजल्ट आता है, उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। आप देखोगे कि कोई भी जो भी एमएलए वगैरह एमपी वगैरह वो ये नहीं बोलता कि इलेक्शन कमीशन ने काम अपना ढंग से नहीं किया है, खराब है। कुछ कुछ बोलते हैं, बट ज़्यादातर लोग हैं एक्सेप्ट करते हैं उनके डिसीजन को, ठीक है। हाफ ऑफ द सिटिंग और एमपी वर लूज इलेक्शन, जो पावर में होते हैं ना वो भी हार जाते हैं, ठीक है। तो ये एक पावर दिखाता है कि इलेक्शन कमीशन बहुत अच्छे से काम करती है। तो कुछ चैलेंजेस है जिससे मतलब challenges to free and fair election, यानी इलेक्शन करवाने में कुछ चैलेंजेस आते हैं, कुछ चैलेंजेस हैं इंडिया के इलेक्शन में, तो वो कौन कौन सी चैलेंजेस है वो हम पढ़ते हैं। पहले तो candidate and party with a lot of money may not be sure of their victory, but they do enjoy a big and unfair advantage over the small parties and independents. यानी देखो, जो कैंडिडेट और पार्टी होती है उसे पता है कि वो जीत तो पाएगी नहीं, उसे कंफर्म नहीं होता कि वो जीत पाएगी या नहीं जीत पाएगी, बट वो फिर भी गलत काम करती है, कुछ अनफेयर प्रैक्टिसेस करती है जिससे वो ट्राई करती है कि वो जीत जाए। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में। दूसरी है इन सम मतलब कुछ एरिया में क्या होता है, हमने बोला था कि क्रिमिनल वगैरह को वोट ना लड़ने दिया जाए, बट हमारे यहाँ क्या होता है कि क्रिमिनल वगैरह को भी बहुत इंडिया में बहुत सारे ऐसे पार्ट हैं जहाँ पर क्रिमिनल वगैरह को भी टिकट मिल जाती है, ठीक है। In some part of the country candidate with the criminal connection have able to push other out of the electoral race and secure the ticket from the major parties. मतलब वो क्या करते हैं, हमारे यहाँ पर कैंडिडेट जो क्रिमिनल वगैरह केस भी होते हैं, क्रिमिनल केसेस में इन्वॉल्व होते हैं, उनको भी टिकट मिल जाती है। तो ये भी एक बुरी चीज़ है, एक बहुत बड़ा चैलेंजेस है कि उनको ना मिले टिकट, ठीक है। Some family tends to dominate political party, ticket are distributed to the relative for this family. मतलब कभी कभी, मतलब कभी कभी क्या मोस्टली ऐसा होता है, ये एग्जाम्पल कांग्रेस में ज़्यादा बैठता है, आ, पता नहीं मेरे को बोलना चाहिए नहीं बोलना चाहिए, कोई कांग्रेस का है तो वो बुरा ना माने, क्योंकि कांग्रेस में क्या होता है, मोस्टली क्या होता है, पॉलिटिकल पार्टी डोमिनेट करती है अपनी फैमिली में। जैसे कि मान लो अगर हम मैं कांग्रेस की बात करूँ तो नेहरू जी थे, नेहरू जी के बाद इंदिरा जी, इंदिरा गांधी जी बनी, उनके बाद राजीव राजीव क्या नाम है, राजीव गांधी बने, उनके बाद हमारी ये सोनिया गांधी, उनके बाद ये राहुल गांधी। तो ये क्या है, कुछ पॉलिटिकल पार्टी ही डोमिनेट करती है पूरी, कुछ लोग ही पॉलिटिकल पार्टी को डोमिनेट करते हैं और वो अपनी फैमिली में टिकट आपस में बांटते रहते हैं कि उनकी फैमिली को ही मिले। कोई अच्छा कैंडिडेट खड़ा होना भी चाहे तो उसको खड़े नहीं होने देते, टिकट नहीं देते और अपनी फैमिली के रिलेटिव को ही बांटते रहते हैं।
ठीक है। Very often election offer a little choice to ordinary citizen. Both the major parties quite similar to each other and other uh, both policies and practices. अब देखो ये क्या चीज़ है, इसका मतलब है कि है ना, अब लोग कंफ्यूज जाते हैं। क्यों? क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी बोलती है मैं लाइट के दाम कम करवाऊंगी, मैं ये करूंगी, सेम सारी की सारे सेम चीज़ें बोलते हैं, तो लोग कंफ्यूज जाते हैं, उनको समझ नहीं आता कि वो क्या करें। समझ रहे हो? बहुत ही कम ऐसे, मतलब बहुत ही कम चॉइस होती है लोगों के पास उनको, क्योंकि सारे के सारे सेम वादे करते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि कोई अप, मतलब सारे के सारे सेम वादे करते हैं, बेशक वादे को सही मतलब वादे निभाएंगे या नहीं निभाएंगे वो दूर की बात है, बट वादे तो सेम करते हैं, तो लोग कंफ्यूज जाते हैं, तो किसको वोट दे किसको वोट दे। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंजेस है, चैलेंज है। Smaller parties and independent candidate suffer a huge disadvantage compare to big party. मतलब जो स्मॉल पार्टी होती है ना, उनको कभी कभी डिसएडवांटेज होता है, जो बड़ी पार्टी होती है उनको डिसएडवांटेज नहीं होता। अब क्यों बोल रहा हूँ मैं ऐसा, आप देखो, अगर कोई बंदा एक ही मतलब नॉर्मल खड़ा होता है ना, किसी पार्टी से खड़ा नहीं होता, तो उसको ना बहुत क्रिटिसाइज़ किया जाता है, उसको बोला जाता है इसके पास तो कोई नाम ही नहीं और उसको वोट कम मिलते हैं। बट जैसे मैं आपको बता दूँ, जैसे अगर मैं बात करूँ बीजेपी, बीजेपी को किसके नाम पे वोट मिलते हैं? बीजेपी को नरेंद्र मोदी जी के, हमारे प्राइम मिनिस्टर के नाम पे वोट मिलते हैं मोस्टली, मोस्टली देखा जाए।